नमस्कार दिलेईर पुरुमान्चल में आपका स्वगत है। हिंदुस्तान की राजनीत में सपास अंदर्चक मुलायम सिंग्यादों का बड़ा नाव है। मुलायम सिंग्यादों को उनके समस्थक धर्ती पुत्र कहते हैं। गाउं से निकल कर इंदुस्तान की राजनीत में आपने नाम का डंका बढ़ाने वाले मुलायम सिंग्यादों देश के बड़े नेताओं में गिने आते हैं मुलायम सिंग्यादों मिठाईयों के कासी सौकीन बताये आते हैं मुलायम सिंग्यादों मिठाई खाने के इतने सौकीन है कि जब भी उन्हें मनकता वा इटावा की देशी मिठाईयां चक्रे सिरे दुकान पर पहुच जाते थे दुकानदारों ने मुलायम के कई रोचक किस से बताएं मुलायम सिंग्यादों मिठाई खाने के बेहर सौक है और उनकी यह आदत कभी नहीं बदली मुलायम सिंग्यादों जब भी इटावा सहर आते हैं तो वस सहर के बल्दयों चड़ाहे पर पहुच कर बल्दयों मिठान भंडार जरूर जाते हैं बल्दयों प्रसाद यादों मिठान भंडार के दुकानदार सुरेश यादों का कहना है कि नेताजी जलेवी और खस्ता कचोड़ी को बहुत पसंद करते हैं उनका कहना है कि नेता जी इटावा आते हैं तो कोठी पर हमारे यहां की मिठाईयां और नास्ता का साध जरूर लेते हैं। सुरेश ज्यादों ने एक बाल का किस्सा सुनाते हुए कहा सेभाई में देजवर के दिग्ज डाक्टरों का सेमिनार था। तो नेता दी मुलायम सिंग्यादों ने उनसे मिठाईयों और नास्तों अन चीजों के मेनु को लेकर बुलाया। सुरेश से सहर में मिलने वाली तमाम मिठाईयों और इसनेस के बारें बताया। लेकिन नेताजी ने सब सुन्ने के बाद कहा कि तुम जलेवी, दही और असमलाई का इंतियाम करो। सेविनार में डाक्टरों को देशी घी की बनी जलेवियां और अनमठाईयां काफी पसंदाई। नेताजी ने खुड सुडेश को बुला कर उनकी तारिवी की, वहीं सुडेश यादों के बेटे सरद यादों ने बताया की नेताजी दीपावली और अन तेहवारों पर इटावा से ही तमाम मिठाईयां पैक करा कर अपने दोस्तों राजनेतिक नेताओं सांसर विरायकों के के लिए भेजते थे, खासकर जनरेस्ट और मुर्स्त के लिए चोन पापड़ी ले जाना नहीं भूलते थे, अगर आपने हवी तक हमारे चैनल तिलेर पुरुमांचल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बिल बटन जरू दबाएं